Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, automation course के अंदर आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग एक बेहद इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ ऑटोमेशन को सेटअप करने की कोशिश करेंगे with the help of Pabbly Connect. अब जो सिनेरियो वो हम इस तरीके से मान के चलते हैं कि आप एक Facebook Ads मार्केटर हैं और आप Facebook Ads को यूज करके बहुत सारी लीड्स को जनरेट कर रहे हैं और आपको पहले ही पता है कि किस तरीके से जो लीड्स आप जनरेट करते हैं उनको आप अपनी Google Sheet के अंदर ला सकते हैं with the help of Pabbly Connect. वो एक काफी बेसिक सा ऑटोमेशन है और उसके ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो जो है वो बनाकर रखा हुआ है किस तरीके से अगर Facebook लीड फॉर्म के थ्रू कोई लीड्स आपके पास आती है तो किस तरीके से उसको आप Google Sheet के अंदर ला सकते हैं। मान के चलते हैं कि यहाँ पर वो सारी लीड्स पॉपुलेट हो रही हैं, उनकी जो इन्फॉर्मेशन है नेम, ईमेल, फोन नंबर, वो आपको यहाँ पर जो सारी इन्फॉर्मेशन है वो मिल रही है। बट जब आपकी सेल्स टीम उन लीड्स को कॉल करेगी, मान लिया यही शीट उन सेल्स टीम से भी शेयर्ड है, वो उसके ऊपर कॉल कर रही है, तो यहाँ पर वो आपको कुछ स्टेटस अपडेट करके देते हैं कि ये वाली जो लीड है वो कन्वर्ट हुई, ये वाली जो लीड है ये नहीं कन्वर्ट हुई। बट ये वाले जो नेम, ईमेल, फोन नंबर वाले बंदे थे, ये किस Campaign, किस एड सेट और किस एड के थ्रू आए थे ये आपको नहीं पता चलता है, क्योंकि आपके पास केवल बेसिक इंफॉर्मेशन है, नेम, ईमेल, फोन नंबर, ये आपके पास इंफॉर्मेशन है। अगर आप अपने Facebook Ads के डैशबोर्ड के अंदर चले आते हैं तो वहां आपको ये पता चल जाता है कि किस पर्टिकुलर एड से कितनी लीड्स आई हैं। बट वो लीड ये चौथे नंबर वाली लीड थी या तीसरे नंबर वाली लीड थी या दूसरे नंबर वाली लीड थी, ये आपको Facebook Ads के डैशबोर्ड में नहीं पता चलता है, क्योंकि वहां पर केवल लीड का काउंट होता है कि इस पर्टिकुलर एड से आपको दो लीड आई, इस पर्टिकुलर एड सेट से आपको दस लीड आई, इस पर्टिकुलर Campaign से आपको पंद्रह लीड आई। इस तरीके से आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है, ना कि ये इन्फॉर्मेशन मिलती है कि जो ये पंद्रह लीड्स आई हैं उनके नाम और जो ईमेल था और फोन नंबर था वो क्या था। वो जब इन्फॉर्मेशन आप Google Sheet के अंदर पुश करते हैं तो वो आपको यहाँ पर मिलती है। बट फिर भी कोई रिलेशन नहीं है Facebook Ads के किस पर्टिकुलर Campaign से कितनी लीड्स आई और उनके नाम, ईमेल और फोन नंबर क्या थे। अगर हम इस चीज को यहाँ Google Sheet में लाना चाहें तो हमारे लिए ऑप्टिमाइजेशन बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगा। इसीलिए ये वाला वीडियो Facebook मार्केटर्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो लीड जनरेट करते हैं। तो इस बार हम कोशिश करेंगे कि यहाँ पर हम नेम, ईमेल और फोन नंबर भी लेकर आए और साथ ही साथ वो जो लीड फॉर्म जो सबमिट हुआ है वो किस Campaign के अंदर यूज हो रहा है, किस एड सेट के अंदर यूज हो रहा है और किस एड के साथ यूज हो रहा है, उस एड का नेम क्या है, या अगर हम आईडी पॉपुलेट कराना चाहें तो हम आईडी भी पॉपुलेट करा सकते हैं कि Campaign की आईडी क्या थी, एड सेट की आईडी क्या थी और एड की आईडी क्या थी। अब हमें पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि ये वाला पर्सन जिसकी ये ईमेल आईडी है, ये फोन नंबर है, इस पर्टिकुलर Campaign से, इस एड सेट से, इस एड से आया था और ये कन्वर्ट हुआ या नहीं हुआ। तो इस पर्टिकुलर एड से जो लोग आ रहे हैं वो कन्वर्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, इस पर्टिकुलर Campaign से जो लोग आ रहे हैं वो कन्वर्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो आपके पास एक बिगर पिक्चर होगी चीजों को एनालाइज करने की। इसको सेटअप करने की कोशिश करेंगे हम लोग Pabbly Connect की मदद से। तो सीधे आ जाएंगे हम लोग हमारे Pabbly Connect के डैशबोर्ड के ऊपर। क्रिएट वर्कफ्लो हम लोग को क्लिक करना है यहाँ पर और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Facebook lead ads to Google Sheet और थोड़ा सा डिफरेंशिएट करने के लिए हम ऑल इंफॉर्मेशन यहाँ पर मेंशन कर देते हैं।
ऑल इंफॉर्मेशन, राइट। आप अपने अकॉर्डिंग रख लीजिएगा, ये ये टोटली इस बात पे डिपेंड करता है कितने आपने यहाँ पर जो वर्कफ्लोज वगैरह बना रखे हैं, ताकि आप ना कंफ्यूज हो। यहाँ पर हम लोग सेलेक्ट करेंगे Facebook Leads. बहुत सारे और Automations मैंने पहले भी बना रखे हैं इस कोर्स के अंदर, उनको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो हम लोगों ने यहाँ पर, अ, जो अपनी ऐप है फेसबुक लीड एड उसको सेलेक्ट कर लिया। जो हमारा ट्रिगर इवेंट होने वाला है वो न्यू लीड होने वाली है। अब मैं इसको कनेक्ट करूंगा, तो मैंने ऑलरेडी कनेक्शन बना रखा है, तो मैं सीधे सेलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन कर लूंगा। आपके केस में आप ऐड न्यू कनेक्शन कर सकते हैं, connect with Facebook lead ads करेंगे, कुछ ऑथेंटिकेशन Facebook के साथ कनेक्शन को साइन इन वगैरह वो मांगेगा, वो आप दे देंगे, दैट्स इट, और आपका कनेक्शन जो है वो एस्टैब्लिश हो जाएगा। हमारा ऑलरेडी कनेक्शन है, तो मैं सिंपली यहाँ पर जो सेलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन है उसको सेलेक्ट करके मैं सेव करके आगे बढ़ जाऊंगा। नाउ यहाँ से मुझे मेरा Facebook एड और जो मेरा लीड एड का फॉर्म है उसको मुझे सेलेक्ट करना है। अब आप ध्यान दीजिए, ये वाला जो आपका लीड फॉर्म है ये लाइव होना चाहिए Campaign के थ्रू। अगर लाइव होगा तभी हम रियल टाइम में उस Campaign की इंफॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर ला पाएंगे रिस्पॉन्सेस के अंदर Pabbly Connect की मदद से। तो इस चीज को करने के लिए मैं एक ऐसा एग्जांपल लूंगा जहां पर जो हमारे एड्स हैं वो चल रहे हैं। तो मैं अपना Facebook पेज और लीड एड फॉर्म का जो नेम है वो यहां से सेलेक्ट कर लूंगा क्विकली। नाउ मैंने इस चीज को सेलेक्ट कर लिया है। अब आपको क्या करना है, save and send test request के ऊपर आपको क्लिक करना है और आपको एक एंट्री करनी है सो that आप यहां पर जो रिस्पॉन्सेज हैं उनको कैप्चर कर पाए। मैंने ऑलरेडी एक एंट्री कर रखी थी, इसलिए आपको ये रिस्पॉन्स यहाँ पर दिख रहा है। आपको किस तरीके से टेस्ट करना है, आपको यहाँ पर वापस जाना है और जो भी आपके एड्स चल रहे हैं उसके ऊपर आपको जाना है। लेट से मेरा ये वाला एड चल रहा है, इसके ऊपर मैं जाऊंगा, मैं यहाँ पर जो है वो शेयर के ऊपर क्लिक करूंगा, शेयर अ लिंक मुझे सेलेक्ट करना है, मतलब इसको बेसिकली मुझे एज अ लाइव एड जो है वो देखना है, इसलिए मुझे लिंक चाहिए। मैं इस लिंक को कॉपी करूंगा, यहाँ पर मैं आ जाऊंगा, यहाँ पर इसको मैं हिट करूंगा एक बार के लिए जो हमारा लिंक है, और यहाँ पर आपको जाना है शो एड के ऊपर। उसके बाद आप यहाँ पर नीचे आ जाएं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो एड है वो आपको दिख रहा है। ये एक तरीके से डेमो एड आपको दिख रहा है क्योंकि हम लोगों ने केवल प्रीव्यू करके रखा है। आपको यहाँ पर जो भी आपका कॉल टू एक्शन है उसके ऊपर यहाँ पर जाना है और आपको बाकी की जो आपकी इंफॉर्मेशन है इसको फिलअप करके यहाँ पर फॉर्म को फिल कर देना है। जैसे ही आप फॉर्म को फिल करेंगे आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको जो कुछ इंफॉर्मेशन है वो दिखाई देगी। मैंने अभी पहले टेस्ट किया हुआ था इसलिए मुझे प्रीवियस जो इंफॉर्मेशन है वो दिखाई दे रही है। बट आप जब save and send test request के ऊपर क्लिक करेंगे और वापस इस तरीके से जो है वो फॉर्म को फिल करेंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर जो है वो सारी की सारी चीजें दिखाई देंगी। तो हमें रिस्पॉन्स टू के अंदर जो हमारा लेवल है ये फुल नेम, इसके अंदर मुझे जो नेम की वैल्यू है वो एज अ टेस्ट दिख रही है, फिर test at the rate Gmail dot com यहाँ पर दिख रहा है। मुझे यहाँ पर जो हमने डमी फोन नंबर डाल के एंट्री की थी वो दिख रहा है। बट साथ ही साथ जो मैं Campaign की बात कर रहा था आपसे वो आप यहाँ पर देखिए, Campaign का नेम आपको दिख रहा है, राइट।
एड सेट का नेम आपको दिख रहा है और आपको यहाँ पर इसी तरीके से एड का नेम आपको दिख रहा है। तो इन सभी चीजों को हम लोग मैप कर सकते हैं आगे Google Sheet के अंदर। तो सिंपली मैं वापस आ जाऊंगा और जो हमारा एक्शन है उसको मैं सेलेक्ट कर लूंगा Google Sheet. हम लोग यहाँ से Google Sheet को सेलेक्ट कर लेंगे and action event is basically add new row. उसको सेलेक्ट करने के बाद वापस हम लोग कनेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। हमें नया कनेक्शन तो करना नहीं है, जो हमारा एग्जिस्टिंग कनेक्शन है उसी को हमें यूज करना है। और यहाँ पर वापस आ जाएंगे आप। तो यहाँ से मैं अपनी स्प्रेडशीट और जो हमारी शीट है उसको सेलेक्ट कर लूंगा जो हम लोगों ने बना रखी है। ये हमारी स्प्रेडशीट है, इसको मैं कॉपी करूंगा और जो हमारी शीट है उसका नाम शीट वन है, इसको हम लोग ले लेंगे, यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे ताकि हम इसके अंदर जो डेटा है उसको मैप करा सकें। सो नाउ आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी स्प्रेडशीट और शीट सेलेक्ट हो गई। अब नेम के अंदर हमें क्या भेजना है वो हम यहाँ से पिक कर लेंगे। जैसे नेम के अंदर हम आ, यहाँ पर जो है अपना नेम वाला जो लेबल है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ये हमारे नेम वाला लेबल है। ईमेल में हम लोग अपने ईमेल वाला लेबल सेलेक्ट करके डायनामिकली वैल्यू को पुश कर देंगे। फोन नंबर में हम फोन नंबर वाला सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से, और Campaign नेम के अंदर हम लोग Campaign नेम जो है हमारा वो सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ये रहा हमारा Campaign नेम, वो सेलेक्ट कर लेंगे। इसी तरीके से हम जो हमारा एड सेट का नेम है उसको भी हम लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। एड सेट का नेम हेयर it is, ये हमारे एड सेट का नेम हो गया। इसी तरीके से जो हमारे ऐड का नेम है उसको भी हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ पर, तो हमारे ऐड का नेम भी हो गया। अब मैं save and send test request करूंगा तो जो इंफॉर्मेशन यहाँ पर कैप्चर हुई थी वो सेम इंफॉर्मेशन को हम लोग Google Sheet के अंदर भेज पाएंगे, राइट। सो मैं save and send test request करता हूं एंड यहां पर अगर आप रिस्पॉन्स देखेंगे तो प्रॉपरली आपको दिखाई देगा कि एक रो जो है वो अपडेट हो चुकी है और सिक्स कॉलम्स के अंदर डेटा राइट करी गई है, सिक्स सेल्स को जो है वो अपडेट किया गया है। तो मैं अगर यहाँ पर वापस आऊंगा तो you can easily find out कि अब आपको ये सारी चीजें दिख रही हैं। अब आपकी सेल्स टीम क्या करेगी, जैसे यहाँ पर स्टेटस का कॉलम है और यहाँ पर ये कन्वर्ट हुआ या नहीं ये मेंशन कर देंगे। अगर यहाँ पर जैसे यहाँ पर हम मेंशन कर सकते हैं ये कन्वर्ट हुआ है नहीं, तो आपको एक्चुअली पता चलेगा कि किस एड सेट और किस Campaign नेम से एक्चुअल जो लीड्स हैं वो आ रही हैं और उनमें से कितने जो कन्वर्जन्स हैं वो हो रहे हैं। सो Facebook मार्केटर्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑटोमेशन है जिसका वो इस्तेमाल कर सकते हैं अपने एड्स को और बेहतर तरीके से ऑप्टिमाइज करने के लिए और डिफरेंट Strategies को बनाने के लिए। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.